रावन मास के पहले सुम्वार को श्रे संगमेशुर माधे वंधिर रुनाय में श्रिधालों ने जला विशेक कर भगवान शिव के दर्शन के सुबह से शाम तक हजारों श्रिधालों मंदिर में पहुंचे, मंदिर के और से भी श्रिधालों के सुविधा के लिए सभी पुक्ता प्रबंद किये गए ज्री पंचायती अखाडा महानुर्वानि के महंत विश्वनात गिरी ने बताया कि अखाडे के सची वेवम अखाडा परीशद के रस्ट अध्यक्ष महंत रविंदर पूरी के मालध दर्शन में श्रधालों के ठहरने खाने पीने का प्रबंद धाम परीसर में ही किया गया है उन्होंने बताया कि 11 अगस्त को सावन मास की समापती होगी मंदिर सेवादल के प्रबंदक भूशन गोतम ने बताया कि 26 जुलाई को आधी रात के बाद कावडियों द्वारा जल चड़ाया जाएगा दस अगस्त को सावन मास की समापती का भंडारा होगा और इसके अलावा सावन मास में प्रते दिन सुबह 5-6 बचे तक भगवान महादेव का 11,000 विवल पत्रों से अभिशेक किया जाएगा 25 जुलाई को पांच जरूर्ट मंद परिवारों के कन्याओं का विवाह भी कराया जाएगे सबसर पर महंत धीरच पुरी दिगंबर आतम नंद गिरी जैनारायन जशर्मा जजपानेता डॉक्टर जस्विंदर खैरा धीरच नैन महेश बत्रा सेवा दल प्रधान रमनीक सिंगला राज कर्शप कमल गोतमादी उपस्तिते नाग पंचमे पर होगी क काल सर्फ दोश सा मुहिक पूचा मंदिर के महंत विश्वनात गिरी ने बताया कि काल सर्फ दोश से ग्रस्त लोगों को दो अगस्त को नाग पंचमे के दिन पूजन करवाने से इस दोश से मुक्ते मिलने का योग है नाग पंचमे पर पूजन से काल सर्फ दोश का प्रभा अब कम होता है इस विदी से दिवार पर गेरु पोतकर पूजन का स्थान बनाया और देवनागों की आकरिती बनाकर पूजा की जाते हैं। अब बताया कि जनम के समय ही ग्रहों की दशा में जब राहू के तो आमने सामने होते हैं और सारे ग्रह एक तरफ रहते हैं तो उस काल को सर्फ योग कहा जाता है। पूजने की विशेश क्रेपा होते हैं। और आज प्रत्म सुवार को लोगों ने बावा की पूजा अर्शना की। इसके दोरान अभी आने वाले समय के अंदर जो है पचीस जुलाई को जुरुतमंद कन्याओं का महाश्री रविंद्रपुर जी महाराज हैं विश्वनादगर जी के सिनिध्य में शुरुतमंद कन्याओं की शादी की जाएगी। और 26 तारिक को महाश्री रात्री परव बड़ी धूमदाम से मनाया जा रहा है जिसमें कावडियों के लिए विशेश विधाएं क्यों ही है और अपंगर एसहाई लोगों के लिए अलग से विवस्ता दर्शन करने के लिए क्यों ही है और उसके बाद 2 अगस्त को नाग अजमी की यहां मंदिर के प्रोहितों के द्वारा पूजा की जाएगी और नो तारिक को पार्थ हिश्वर शिविलिंग पूजन जो की हर रोज यहां पे हो रहा है उस दिन विशाल सोबह यात्रा के रूब में महन्त शिरी विश्वनाथगर जी सचीव शिरी पंचैती कर पहवा सरसोजी तीरत पर पहुंचेगी और वहां पर उसका समापन एम विशरजन किया जाएगा